आप सभी जानते हैं कि जान है तो जहान है, वरना शमशान है, ठीक है। हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमें Mp Police Physical और एसएससी जीडी के फिजिकल में क्या सावधानी रखनी है, क्योंकि इससे पहले वाली वैकेंसी में बहुत से लड़कों के साथ में बहुत ही दर्दनाक घटना घटित हो चुकी है। इससे पहले वाली वैकेंसी में बालाघाट जिले से ही दो लड़कों की मृत्यु हो चुकी है, ऐसे ही एसएससी जीडी में एक लड़के की मृत्यु हुई थी, ठीक है। और ये घटना घटित होने का मेन रीजन क्या था, इन्होंने क्या लापरवाही और इससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में हम पूरी चर्चा करेंगे। क्योंकि जो है इनकी जो मृत्यु हुई थी उसी दिन मेरा भी फिजिकल था और ये हमारे आंखों के सामने इनके साथ एक घटना घटित हुई थी, ठीक है। जैसे कि पिछले साल एमपी पुलिस का फिजिकल जो है 9 मई 2022 को स्टार्ट हुआ था और 9 मई को स्टार्ट होने के बाद 10 मई को एक लड़के की मृत्यु हो गई, उसके बाद में 11 मई को एक लड़के की मृत्यु हो गई और इस घटना घटित होने की वजह से फिजिकल को कुछ दिनों के लिए बंद कर दिया गया था, फिर जून में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। ऐसे ही एसएससी जीडी में बालाघाट जिले से एक लड़के की मृत्यु हुई थी जिसने Mp Police Physical में तो दो अठारह में 800 मीटर की रनिंग कंप्लीट किया था, लेकिन एसएससी जीडी में 18 मिनट में उन्होंने 5 किलोमीटर रनिंग कंप्लीट करने के बावजूद उनकी मृत्यु हो गई। तो हमें किस बात का ध्यान रखना है ताकि हमारे साथ ऐसी घटना घटित ना हो, इसकी हम पूरी चर्चा करेंगे। तो चलिए हम बात कर लेते हैं Mp Police Physical में जिस लड़के की मृत्यु हुई थी उसके साथ क्या हुआ था। तो देखिए दोस्तों, उस समय में रेलवे एनटीपीसी का टायर टू का एग्जाम चल रहा था और जो इस लड़के के साथ में एक घटना घटित हुई उसका पेपर जो है सिकंदराबाद में था, एनटीपीसी का पेपर सिकंदराबाद में था। और उन्होंने ये किया कि जैसे उनका 10 तारीख को फिजिकल था और वो 9 तारीख को उनको पेपर होने की वजह से वो सिकंदराबाद से ट्रेन बैठकर सीधा जबलपुर पहुंचे और बीच में रेस्ट न होने की वजह से डायरेक्ट वो 10 तारीख को वहां पहुंचे और फिजिकल देने चले गए। इनकी वजह से उनकी थकान, नींद न होने की वजह से उनकी बॉडी में डिहाइड्रेशन और इन्होंने बीच में एक मेडिसिन का यूज़ कर लिया था। तो हमें इस बात का स्पेशली ध्यान रखना है, हमने अभी तक के साल भर में जो भी मेहनत किए हैं तो हमारा इम्प्रूवमेंट जितना भी हुआ है, लेकिन इस बार नंबर है तो हमें इस टाइप की कोई भी हरकत नहीं करना है, जैसे कि कोई लोग अपने बॉडी में बहुत सारी एनर्जेटिक चीज इंजेक्ट कर रहे हैं। इससे क्या होता है, हमारी नसों में ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और नसों के फटने के चांसेस बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से हमारे साथ ऐसी घटना घटित हो सकती है। तो आपका जितना भी नंबर बन रहा है, लेकिन आप ये ना सोचे कि हम कोई एनर्जेटिक पदार्थ ले ले, ड्रग्स ले ले या कोई इंजेक्शन ले ले और हम बहुत अच्छा नंबर ले लेंगे, तो ये आपके साथ घटना घटित हो सकती है। तो हमें स्पेशली इस बात का ध्यान रखना है कि हमें अपने बॉडी में कोई भी मादक पदार्थ या कोई भी ऐसे ड्रग्स या कोई भी ऐसे एनर्जेटिक टेबलेट या पेन किलर ऐसे किसी भी चीज़ का उपयोग नहीं करना है। यदि आपको ज़्यादा ही दर्द है तो आप फिजिकल के एक दो दिन पहले ये मेडिसिन ले सकते हैं, लेकिन जिस दिन फिजिकल है उस दिन हमें पेन किलर भी यूज़ नहीं करना है, क्योंकि हम खाली पेट रहते हैं और ये सब मेडिसिन जो है हमारे बॉडी में बहुत सारे अलग टाइप के रिएक्शन करते हैं, जिसकी वजह से ये घटना घटित हो सकती है। और आप सभी जानते हैं कि जान है तो जहान है, वरना शमशान है, ठीक है। तो इस चीज़ का स्पेशली ध्यान रखना है, एक वैकेंसी से कुछ नहीं होता है, आपके एक से दो नंबर ही बढ़ पाएंगे। लेकिन यदि आप ऐसे कोई मेडिसिन का यूज़ करते हैं तो आप अपने जीवन से हाथ धो सकते हैं। आप फिजिकल को मजाक में न लें। इससे पहले ऐसी घटना घटित हो चुकी है जो कि हमारे आंखों देखा हुआ है। जैसे कि पिछले जो भी एस्पिरेंट होंगे उन्हें पता है कि ऐसी घटना वास्तव में हुई है और ये घटना बालाघाट जिले की है। बालाघाट जिले से ही तीन लड़कों की मृत्यु हुई है। एमपी पुलिस में दो लड़के थे और एसएससी जीडी में हमारे ही बैच के लड़के की मृत्यु हुई है, ठीक है। यानी सत्रह मई को मेरा एसएससी जीडी का फिजिकल था, जिसमें बालाघाट के आसपास गांव से एक लड़का था जो हमारे ही बैच में रनिंग किया था और उन्होंने 18 मिनट में पाँच किलोमीटर की रनिंग कंप्लीट कर लिए थे। और जैसे ही रनिंग कंप्लीट किए उसके बाद उनकी बॉडी में क्या प्रॉब्लम हुई क्या नहीं, जैसे हम बैठे थे रनिंग करके आए बैठे थे और उनकी वहीं पे मृत्यु हो गई थी। तो हमें स्पेशली इस बात का ध्यान रखना है, कोई भी मेडिसिन का प्रयोग नहीं करना है। और जिस दिन फिजिकल है, यदि आपका फिजिकल सेंटर आपके शहर से 500 किलोमीटर या जो भी जितने भी डिस्टेंस में आपको एक दिन पहले जा करके किसी होटल बुक करके या फिर किसी फ्रेंड के यहाँ रख करके एक दिन पहले चले जाना है और रेस्ट करना है। यदि आप उसी दिन जाते हैं, सफ़र में रहते हैं, तो आपके साथ ये घटना घटित हो सकती है, ठीक है। तो देखिए, आप सभी को पता है इस वैकेंसी में तो निरंतर बच्चे एक साल से रनिंग की और अपनी फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं। जितना इंप्रूवमेंट होना था हो चुका है, लेकिन अभी लास्ट बीस दिन में हमें सिर्फ ये बात ध्यान रखना है, अपने शरीर को बचाकर चलना है और इंजरी से बचना है। यदि आप अभी एकदम से एक बहुत ही ज़्यादा फिजिकल की तैयारी करते हैं और इंजर्ड हो जाते हैं तो आपका इससे पहले जितना नंबर बन रहा था उतना भी नहीं बन पाएगा। तो आप तो हमें अभी जोश में होश नहीं खोना है और रेगुलर अच्छे से स्ट्रेचिंग के साथ में नॉर्मली तैयारी करना है। यदि आप एकदम से जोश में तैयारी करते हैं और यदि आप किसी तरह से इंजर्ड हो जाते हैं तो आप फिजिकल में उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। तो हमें नॉर्मली स्ट्रेचिंग करना है और इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि फिजिकल के एक दिन पहले जाकर के अपने फिजिकल सेंटर वाले शहर में जाकर के होटल बुक करके या किसी फ्रेंड सर्कल से या फिर कोई रिलेटिव है उनके यहाँ जाकर के रुक जाना है, क्योंकि हम बस में यदि सफ़र करते हैं और वोमिटिंग हो जाती है तो बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है, इस वजह से भी ऐसी घटना घटित होती है। मैंने जैसे कि बताया, इससे पहले जिस लड़के की मृत्यु हुई थी उसका पीजी कॉलेज में पेपर था, जो एसएससी जीडी वाले लड़के की बात करते हैं, उसका पीजी कॉलेज में पेपर था बालाघाट में, और वो पेपर दिया और सीधा बस बैठ गया और जबलपुर पहुंच गया, ठीक है। और उसे बस में वोमिटिंग हो गई और इस वजह से उसकी बॉडी डिहाइड्रेट हो गई और एसएससी जीडी में दो बजे ही वो लाइन में लग गया था, ठीक है। बॉडी में रेस्ट न होने के बावजूद बॉडी को रेस्ट नहीं मिला और वो लड़का इतना अच्छा एथलीट होने के बावजूद भी उसके साथ ऐसी घटना घटित हो गई। तो हमें स्पेशली ध्यान रखना है, एक दिन पहले ही जाना है और मेडिसिन का किसी भी तरह से प्रयोग नहीं करना है। यदि आप मेडिसिन का प्रयोग करते हैं तो आपके साथ ऐसी घटना घटित होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। भले ही आप दो चार नंबर कम ले लें, लेकिन किसी भी प्रकार से ड्रग्स या मेडिसिन का प्रयोग ना करें। मैं बस इतना ही अपना सेल्फ एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे आंखों के सामने ये घटना घटित हुई है। एसएससी जीडी में मेरे आंखों के सामने वो मौत के शिकार हो गए और MP Police Physical में मेरा नौ तारीख को फिजिकल था और दस तारीख को एक लड़के की मृत्यु हुई और ग्यारह तारीख को एक लड़के की मृत्यु हुई। तो मैं आपको यही अपने छोटे भाई बहन समझ के।
आपसे यही एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ कि आप एक दिन पहले जा कर के रेस्ट करें, प्रॉपर रेस्ट करें, कोई मेडिसिन का प्रयोग ना करें, वरना आपके साथ भी ये घटना घटित हो सकती है। अच्छे से तैयारी करें और एक दिन जा कर के रेस्ट करके अच्छे से अपना फिजिकल दे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक तब तक के लिए bye bye, wish you all the best, thank you.